पुलिस के एसआई शंभू दयाल नहीं रहे। और बताया जा रहा है कि जिहादी मोहम्मद अनीश ने उनकी हत्या की है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं।
दिल्ली में दिल्ली पुलिस भी सुरक्षित नहीं है दोस्तों, और गोदी मीडिया को इसमें भी अपना एजेंडा चलाने की सूझ रही है। जी हाँ, गोदी मीडिया ने दिल्ली पुलिस के एक बड़े अधिकारी की हत्या को एक मुस्लिम का एंगल देने के चक्कर में दोस्तों गलत खबर चला दी, और सिर्फ एक चैनल ने नहीं चलाई है बल्कि कई चैनल्स ने चलाई है। जो पूरी खबर इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ, साथ ही बताऊँगी कि गोदी मीडिया ने इस पूरी खबर का किस तरीके से बहुत बड़ा मजाक बनाया है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं The Nation. दोस्तों, दिल्ली पुलिस, जी हाँ, दिल्ली पुलिस लगातार जिस तरह से आरोपियों को छूट दे रही है, आरोपियों को ढील दे रही है, अब उसका नतीजा ये हुआ है कि दिल्ली में बदमाश बेखौफ होकर अपराध को अंजाम दे रहे हैं। यहाँ तक कि दिल्ली पुलिस के बड़े अधिकारियों की जान भी सुरक्षित नहीं है, उनकी जान भी खतरे में है। और ये जो मामला सामने आया है ये इस बात को पूरी तरीके से बयां करता है, इस बात की पुष्टि करता है। मामला जो है दोस्तों एएसआई शंभू दयाल से जुड़ा हुआ है, जो शहीद हो गए, अस्पताल में भर्ती थे चार दिन से। और पूरा मामला ये है कि एक आरोपी ने आ, उनकी चाकू गोद कर कहीं ना कहीं आ, हत्या को अंजाम दिया है। मौके पर उनकी हत्या मौत नहीं हुई थी, लेकिन जब उनको अस्पताल ले जाया गया गंभीर अवस्था में तो घायल एएसआई शंभू दयाल जी काफी दिनों तक उन्होंने सरवाइव किया, चार दिन तक सरवाइव किया, लेकिन नहीं रह पाए। और उसके बाद अब बताया जा रहा है कि उनकी मृत्यु हो चुकी है, वो शहीद हो गए हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि एएसआई शंभू दयाल जी शहीद हो गए, एक गलत इंसान, एक आरोपी की वो भेंट चढ़ गए, उसकी गलत मानसिकता की वो भेंट चढ़ गए। लेकिन बावजूद इसके पूरे मीडिया चैनल ने, हर एक मीडिया चैनल ने दोस्तों इस पूरी खबर का मजाक बनाकर रख दिया। इस खबर को उन्होंने मुस्लिम एंगल दे दिया। जी हाँ, आरोपी का नाम हिंदू है लेकिन आरोपी का नाम मुस्लिम बताया गया। और सबसे बड़ी बात है कि अभी तक इन चैनल्स पर किसी तरीके का कोई एक्शन नहीं लिया गया है दोस्तों। एक एक चैनल जिन लोगों ने इस खबर को धड़ल्ले से चलाया है और आरोपी को मुस्लिम बताया है, वो एक एक खबर, एक एक चैनल की खबर मैं आपको बाकायदा दिखाऊंगी, वीडियो भी दिखाऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको पूरे मामले की जानकारी दे देते हैं। इस वक्त आपकी स्क्रीन पर मामला है दोस्तों। इस खबर के मुताबिक देखिए, इस बात की जानकारी, इस पूरी खबर की जानकारी पुलिस ने, दिल्ली पुलिस ने खुद ट्वीट करके दी। और दिल्ली पुलिस ने ये बताया कि दिल्ली के मायापुरी इलाके की ये घटना बताई गई, जहां दिल्ली पुलिस को सूचना ये मिली कि मायापुरी फेज वन इलाके की झुग्गी में एक शख्स का किसी ने मोबाइल छीन लिया है, एक महिला का मोबाइल छीन लिया है। महिला ने ही फोन करके जानकारी दी थी और इस सूचना पर एएसआई शंभू दयाल जी मौके पर पहुंचे और आरोपी अनीश राज को उन्होंने पकड़ लिया। आरोपी अनीश राज को जब पकड़ा दोस्तों, तो इस पूरी खबर को तमाम मीडिया चैनल्स ने सिर्फ और सिर्फ अनीस नाम का व्यक्ति बताकर चलाया है। कुछ लोगों ने तो मोहम्मद अनीश बता दिया और कुछ लोगों ने सिर्फ और सिर्फ अनीश बताया, पूरा नाम नहीं बता रहे हैं क्योंकि पोल खुल जाएगी दोस्तों, समझिए इस बात को। देखिए खबर ये आ, सामने आई कि इस पूरी खबर को देखिए तमाम जितने भी मीडिया चैनल्स हैं उन लोगों ने कम्युनलाइज करके दिखाया, जहां आरोपी का नाम मोहम्मद अनीस बताया गया, जबकि उस आरोपी का नाम अनीश राज है जो कि 24 साल का है। और इंडियन एक्सप्रेस ने बाकायदा अपनी रिपोर्ट में उसका नाम लिखा है, उसके नाम का खुलासा किया है। नाम शामिल करते हुए लिखा है कि महिला ने यह बात बताई कि अनीश राज ने चाकू की नोक पर उसका फोन छीना और फोन जब छीना तो एएसआई शंभू दयाल जी उस वक्त वो पहुंचे मौके पर, उन्होंने गिरफ्तार किया उसको और उसको पुलिस स्टेशन लेकर जा रहे थे। लेकिन तभी हुआ ये कि अनीश राज ने अपने टी शर्ट के अंदर से चाकू निकाला और एक के बाद एक वो एएसआई पर हमला करने लगा। शंभू दयाल जी को उसने चाकुओं से जगह जगह उनके शरीर में गोदा। तो उसके बाद हुआ ये गंभीर रूप से वो घायल हो गए, लेकिन बावजूद इसके उनकी बहादुरी को सलाम करना पड़ेगा दोस्तों कि एएसआई शंभू दयाल ने आखिरी दम तक उस आरोपी को छोड़ा नहीं। भीड़ जो थी तमाशा देख रही थी, जिस तरह से वो चाकू गोद रहा था भीड़ सिर्फ उसे देख रही थी, बचाने की कोशिश किसी ने नहीं की और अंत में हुआ ये कि वो आरोपी भाग निकला। लेकिन वहीं दूसरी तरफ पुलिस ने उसको बाद में जाकर पकड़ा है, लेकिन उस वक्त तक भी जो शंभू दयाल जी हैं वो उसको पकड़ कर रखने की पूरी कोशिश में लगे हुए थे और अंत तक भी उन्होंने पकड़ा है। जो सीसीटीवी फुटेज सामने आया है वो सीसीटीवी फुटेज हम आपको नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा डिस्टर्ब कर देने वाला सीसीटीवी फुटेज है दोस्तों। इतना खौफनाक सीसीटीवी फुटेज आज तक सामने नहीं आया था। लेकिन उस सीसीटीवी फुटेज में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि जो आरोपी अनीश राज है वो किस तरह से पूरी घटना को अंजाम दे रहा था और तब भी शंभू दयाल ने उनको पकड़ा हुआ, उस आरोपी को पकड़ा हुआ था, जाने नहीं दे रहे थे। लेकिन अंत में जब उसने बहुत बार चाकू से हमला किया तो उनका हाथ जो है वो छूट गया और वो जो आरोपी है वो भाग खड़ा हुआ। लेकिन उसके बाद थोड़े समय बाद सूचना मिलने पर दिल्ली पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया। तो आरोपी का नाम अनीश राज है, अनी मोहम्मद अनीस नाम नहीं है उसका, अनीश राज नाम है, प्रहलाद राज उनके पिता का नाम है। आगे की खबर सुनिए, इंडियन एक्सप्रेस की खबर आपकी स्क्रीन पर भी आपको दिखा रहे हैं, लाग लपेट करना हमको नहीं आता है, पूरी खबर एक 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 सबूत के साथ दिखा रही हूँ दोस्तों आपको मैं। अब देखिए सुदर्शन न्यूज चैनल की खबर जो चलाई गई आ, उस न्यूज चैनल ने भी मोहम्मद अनीश बताया, बल्कि मोहम्मद अनीश नहीं बताया, जिहादी मोहम्मद अनीश बताया गया। साथ ही देखिए इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में क्या कहा, इंडियन एक्सप्रेस ने अपनी रिपोर्ट में साफ तौर पर उसका नाम शामिल करते हुए अनीश राज का नाम शामिल किया है। साथ ही लिखा है कि पुलिस ने बाकायदा उसका ना, उसके नाम का खुलासा किया है और उसका नाम मोहम्मद अनीश नहीं है दोस्तों। अब सुदर्शन न्यूज़ की मैं बात कर रही थी तो सुदर्शन न्यूज़ ने जिहादी बताया है उस आरोपी को कि जिहादी मोहम्मद अनीश ने ये काम किया है, इस घटना को अंजाम दिया है और एएसआई शंभू दयाल जिहादी मोहम्मद अनीश की गलत मानसिकता की भेंट चढ़ गए, ये कहीं ना कहीं कैप्शन में लिखा गया। अब आपको जरा वीडियो दिखा देते हैं, सुदर्शन न्यूज की जो एंकर साहिबा हैं वो क्या कह रही हैं, जरा सुनिए ये वीडियो दोस्तों।
पुलिस के एसआई शंभू दयाल नहीं रहे और बताया जा रहा है कि जिहादी मोहम्मद अनीश ने उनकी हत्या की है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं।
तो जैसा आपने देखा कि सुदर्शन न्यूज की एंकर साहिबा क्या कह रही थी, आपने सुना दोस्तों, और इनके पास खबर कहाँ से आई ये हम नहीं जानते, लेकिन इन्होंने किस तरह से उस खबर को किस तरफ एंगल जोड़ने की कोशिश की है ये आप भली भांति जान गए होंगे। अब सुदर्शन न्यूज के अलावा बाकी भी दूसरे चैनल्स हैं, उनका नाम भी आपको बता देते हैं। देखिए, सुदर्शन न्यूज का वीडियो आपको हमने दिखाया। टाइम्स now Navbharat ने भी दोस्तों मोहम्मद अनीश उस आरोपी का नाम बताया। टाइम्स now Navbharat के बाद आज तक के एंकर सईद अंसारी वरिष्ठ एंकर माने जाते हैं, आज तक के कई सालों से काम कर रहे हैं। उन्होंने अपनी एंकरिंग में बात साफ तौर पर कही है कि आरोपी का नाम मोहम्मद अनीश बताया जा रहा है। आपको जरा सईद अंसारी जी का वीडियो भी दिखा देते हैं दोस्तों, ये वीडियो भी देखिए आप।
आरोपी को थाने ले जाते समय एएसआई शंभू दयाल पर इस आरोपी ने हमला कर दिया। 4 जनवरी का ये वीडियो है। इस आरोपी का नाम है मोहम्मद अनीस।
तो जैसा आपने देखा कि जितने भी बड़े-बड़े तथाकथित चैनलों के मेन स्ट्रीम मीडिया चैनल्स के ये जो एंकर एंकर आए हैं दोस्तों, इन्होंने किस तरीके का दावा किया है और इस दावे को झुठलाया है साफ तौर पर ऑल्ट न्यूज़ ने। दोस्तों फैक्ट चेकिंग वेबसाइट है ऑल्ट न्यूज़ ने इस दावे को पूरी तरीके से खारिज किया। साथ ही मोहम्मद जुबैर जो कि को फाउंडर है ऑल्ट न्यूज़ के, उन्होंने भी इस बात का जिक्र ट्वीट करके किया है। साथ ही इन तमाम चैनल्स पर उन्होंने कार्यवाही करने के लिए दिल्ली पुलिस के को टैग करते हुए कहा है कि इन चैनल्स पर कार्यवाही होनी चाहिए क्योंकि ये कम्युनल बना रहे हैं किसी भी खबर को। अब देखिए दिल्ली पुलिस ने इस खबर का खुलासा कैसे किया दोस्तों। दिल्ली पुलिस भी एक प्रेस रिलीज पहले जारी कर चुकी है। प्रेस रिलीज में बाकायदा उस शख्स का नाम अनीश राज बताया जा रहा है, उसके पिता का नाम प्रहलाद राज बताया गया है। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली पुलिस ने अभी तक इन चैनल्स पर किसी तरीके की कोई कार्यवाही नहीं की है, वो भी तब जब इन चैनल्स ने एक शहीद हुए एएसआई की मौत का कहीं ना कहीं मजाक बनाकर रख दिया। वो शहीद हुए देश के लिए और साथ ही उन्होंने आरोपी को तब तक नहीं बख्शा जब तक कि वो आरोपी पकड़ा नहीं गया। अंत मोमेंट तक भी वो उस आरोपी को पकड़े हुए थे, अपनी जान के साथ खिलवाड़ करके, अपनी जान अपनी जान को दाव पर लगाकर उन्होंने उस आरोपी को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन कहीं ना कहीं उनके शहीदी को इन लोगों ने मजाक बनाकर रख दिया। दोस्तों, इससे ज्यादा निंदनीय, इससे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण बात कुछ नहीं हो सकती है कि आप एक पुलिस अधिकारी के निधन पर, आप एक पुलिस अधिकारी की हत्या को जिसने अंजाम दिया, उस आरोपी को आरोपी बताने के लिए आपको एक मुसलमान का सहारा लेना पड़ रहा है, क्योंकि आप एक मुस्लिम के खिलाफ एजेंडा चलाना चाहते हैं, आप उस पूरे वर्ग के खिलाफ एजेंडा चलाना चाहते हैं, आप उस पूरे समुदाय को एक कल्प्रिट बनाना चाहते हैं और वो वो लोग कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि उन लोगों के ऊपर किसी तरीके का कोई एक्शन अभी तक नहीं लिया गया है। हालांकि इन चैनल्स के ऊपर एक्शन लेने की बात कही जा रही है, पर एक्शन होगा कि नहीं होगा ये देखने वाली बात होगी। लेकिन आप समझ सकते हैं कि अनीश राज को मोहम्मद अनीश बनाने वाले ये लोग पत्रकार हैं या फिर नहीं है दोस्तों। बहरहाल इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।